पवित्र मणिमहेश झील को बर्फ ने अपने आगोश से धीरे धीरे छोड़ना शुरू कर दिया है। एक वीडियो सामने आया है मणिमहेश का, जहां स्थानीय लोग गए थे और उन लोगों ने इस खूबसूरत वीडियो को बनाया है। इस खूबसूरत वीडियो में साफ दिख रहा है कि मणिमहेश झील कुछ ही दिनों के बाद बर्फ़ के आगोश से निकलने वाली है और यहाँ की जो सुंदर पहाड़ियाँ हैं वो एक बार फिर बर्फ़ की कैद से निकलकर लोगों के दीदार के लिए बिल्कुल तैयार है। पिछले साल कोरोना काल की चलते मणिमहेश यात्रा बंद पड़ी है, लेकिन इस बार उम्मीद कर रहे हैं लोग कि मणिमहेश यात्रा शुरू हो और लोग जो हैं इस पवित्र झील में डुबकी लगा सके। तो ये देखने की बात होगी कि इस बार मणिमहेश झील पर डुबकी लगाने का अवसर मिलता है या नहीं। बहरहाल ये वीडियो है जो स्थानीय लोग वहाँ गए थे ऊपर, उन्होंने बनाया है और इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि मणिमहेश झील अब भी, मतलब जून माह में भी बर्फ़ से पटी पड़ी है, लेकिन धीरे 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 बर्फ़ ने उसको छोड़ना जो है वो शुरू कर दिया है। बर्फ़ पिघल रही है और बड़ी जल्दी उम्मीद लगाई जा सकती है कि झील जो है वो बर्फ़ की कैद से आज़ाद हो जाएगी। तो ये जो खूबसूरत नज़ारा आप देख रहे हैं ये मणिमहेश झील का है, जिसमें हाल ही में कुछ एक लोग गए थे, स्थानीय लोग गए थे, जो भोले का ऊपर उन्होंने दर्शन किए हैं। इस वीडियो में इसके अलावा भोले की जो एक विराजने का स्थान है वो भी साफ दिख रहा है, जिसमें दिख रहा है कि लोग किस तरह इस स्थान पर एंजॉय कर रहे हैं और बर्फ़ के जो बड़े-बड़े मैदान हैं और बड़े-बड़े जो हिमखंड दिखाई दे रहे हैं। तो ये मणिमहेश झील जिसका दीदार आप अभी इस वीडियो में कर रहे हैं। इस बार देखने की बात होगी कि इस झील पर डुबकी लगाने का अवसर देश प्रदेश के यात्रियों को मिलता है या फिर इस बार भी कोरोना काल की भेंट ये यात्रा चढ़ जाती है। ये बात फिलहाल अभी गर्भ के गृह में है। बहरहाल आपको वीडियो दिखा रहे हैं जिसमें दिखा रहे हैं कि किस तरह से ये जो नज़ारा है, अद्भुत नज़ारा इस झील का, वो आपके सामने। Tribal Today tv के लिए भरमौर से विनोद ठाकुर की रिपोर्ट। Tribal Today tv देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।